हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका motion in a plane chapter से है और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, a motorboat is racing towards north at 25 kilometre per hour. कोई motorboat है वो 25 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जो है नॉर्थ की डायरेक्शन में चल रहा है। सबसे पहले यहाँ पे ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ यहाँ पे बना देते हैं, ठीक है। ये आपका ईस्ट डायरेक्शन है, ये आपका वेस्ट डायरेक्शन है, ये आपका नॉर्थ है और ये आपका साउथ है, ठीक है। यहाँ पे motorboat का जो वेलोसिटी है वो 25 किलोमीटर दे रखा है। ये वेलोसिटी ऑफ बोट है जो कि 25 किलोमीटर पर आवर दे रखा है। फिर आगे देखो क्वेश्चन में क्या लिखा है, and the water current in that region. ये वाटर करंट का मतलब क्या होता है? ये वाटर करंट का मतलब वेलोसिटी ऑफ रिवर है, ठीक है। करंट का वाटर करंट मतलब वाटर फ्लो कर रहा है, बह रहा है, तो उसका वो उसका जो वेलोसिटी है वो हमें दे रखा है, ठीक है। तो ये वेलोसिटी ऑफ करंट है, करंट मतलब वाटर, वाटर का वेलोसिटी है ये। Velocity of current 10 kilometre per hour दे रखा है, लेकिन इसका डायरेक्शन जो दे रखा है in the direction of 60 degree east of south दे रखा है। सबसे पहले यहाँ पे इसे प्लॉट कर देते हैं। देखो वेलोसिटी ऑफ बोट का जो डायरेक्शन है, motorboat का जो डायरेक्शन है नॉर्थ है, तो नॉर्थ डायरेक्शन ये है आपका, तो ये आपका वेलोसिटी ऑफ बोट है, ठीक है, ओके। अब देखो ये जो आ, आ, करंट का जो वेलोसिटी है उसका जो डायरेक्शन दे रखा है 60 डिग्री ईस्ट ऑफ साउथ दे रखा है। साउथ से ईस्ट की तरफ 60 डिग्री के एंगल पे ये वाटर करंट क्या कर रहा है, बह रहा है साउथ से ईस्ट की तरफ। देखो साउथ ये है, ईस्ट ये है, तो साउथ से ईस्ट की तरफ इस डायरेक्शन में वो बह रहा है, ठीक है, और 60 डिग्री के एंगल पे बह रहा है साउथ से ईस्ट की तरफ, तो यहाँ पे ये 60 डिग्री का एंगल बन रहा है, ओके, समझ में आ रहा है। तो देखो ये वाला जो वेक्टर है ये वेलोसिटी ऑफ वाटर करंट का वेक्टर है, ठीक है, ये वेलोसिटी ऑफ वाटर करंट है और ये वेलोसिटी ऑफ बोट है, ओके। अब देखो हमें क्या करना है, थोड़ा इसे बड़ा बना देते हैं वेलोसिटी ऑफ बोट को, ठीक है। अब देखो हमें यहाँ पे क्या करना है, देखो यहाँ पे ये दोनों के, ये एक वेक्टर ये है, एक वेक्टर ये है, ये यहाँ पे मीट कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये थीटा एंगल बन रहा होगा, ठीक है। तो ये थीटा भी हमें फाइंड करना पड़ेगा। तो ये थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखो ये 180 डिग्री है, 180 माइनस सिक्सटी ये कितना हो जाएगा, ये जो थीटा एंगल हमें फाइंड करना है ये हो जाएगा आपका 180 डिग्री माइनस सिक्सटी डिग्री, तो थीटा इज इक्वल टू हो जाएगा आपका 120 डिग्री। अब देखो क्वेश्चन में आगे पूछा है find the resultant velocity of the boat. देखो बोट तो इस डायरेक्शन में चल रहा है और हमें बोट का रिजल्टेंट वेलोसिटी पूछा है, इसलिए पूछा है बोट का रिजल्टेंट वेलोसिटी क्योंकि बोट का वेलोसिटी चेंज हो जाएगा। देखो बोट इस डायरेक्शन में चल रहा है, ऐसे आगे की तरफ चल रहा है, अब वाटर करंट की डायरेक्शन इस तरफ है, तो वाटर करंट क्या करेगा, इसकी डायरेक्शन को शिफ्ट कर देगा और इस बोट को एक नई वेलोसिटी मिल जाएगी जिसे हम रिजल्टेंट वेलोसिटी बोल रहे हैं। तो उस रिजल्टेंट वेलोसिटी का हमें मैग्नीट्यूड भी फाइंड करना है और डायरेक्शन भी फाइंड करनी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक पैरेललोग्राम बनाएँगे। तो देखो हमें एक पैरेललोग्राम बनाना पड़ेगा, उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से ये पैरेललोग्राम कंप्लीट कीजिए, और यहाँ से एक ऊपर की तरफ एक लाइन प्रोड्यूस कीजिए, ठीक है। ये हमारा पैरेललोग्राम कंप्लीट हो गया। उसके बाद क्या करते हैं, देखो ये जो वेक्टर है, ये दोनों के दोनों वेक्टर की टेल यहाँ पे मीट कर रही है, तो यहाँ से आपको डायगोनली एक नया वेक्टर ड्रॉ करना है इस डायरेक्शन में, डायगोनली, ठीक है। तो ये जो हमें नया वेक्टर मिलेगा यही क्या है, रिजल्टेंट वेलोसिटी ऑफ बोट है। रिजल्टेंट वेलोसिटी ऑफ बोट का डायरेक्शन है। बोट तो इस डायरेक्शन में चल रही थी, रिवर इस डायरेक्शन में चल रहा है, लेकिन इस रिवर की वजह से इस बोट का डायरेक्शन इधर शिफ्ट हो जाएगा। यही हमें बोट की रिजल्टेंट वेलोसिटी हमें फाइंड करनी है। तो देखो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, रिजल्टेंट वेलोसिटी ऑफ बोट का जो फॉर्मूला होता है आपका, ये होता है आपका वेलोसिटी ऑफ बोट का whole square, velocity of current का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा two into velocity of boat velocity of current into cos theta. Theta कितना दे रखा है हमें, 120 डिग्री दे रखा है। तो यहाँ पे जस्ट वैल्यू पुट कीजिए, बाकी कुछ नहीं करना है। वेलोसिटी ऑफ बोट कितना दे रखा है, 25 का whole square, velocity of current कितना दे रखा है, 10 का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका two into twenty five into ten into theta कितना दे रखा है। थीटा ये जो एंगल होता है ना, इन दोनों में जो एंगल बन रहा होगा उसे थीटा बोला जाता है। तो देखो एक वेक्टर ये है, एक वेक्टर ये है, तो यहाँ पे ये थीटा एंगल बन रहा था, थीटा हमने ये कैलकुलेट कर दिया था जो कि 120 डिग्री था, तो यहाँ पे ये आ जाएगा आपका कॉस 120 डिग्री, ठीक है। अब देखो आगे करते हैं इसे, ये हो जाएगा आपका 25 का होल स्क्वायर होता है 625, ये हो जाएगा आपका 10 10 या 100, और ये फाइनली हो जाएगा two into twenty five fifty into ten five hundred into ये जो कॉस वन ट्वेंटी डिग्री होता है ना, इसका जो वैल्यू होता है बताता हूँ यहाँ पे निगेटिव वन अपॉइंट टू होता है, ठीक है। ये निगेटिव वन अपॉइंट टू आ जाएगा। देन ये फाइनली क्या हो जाएगा, देखो इसे काटते हैं तो यहाँ पे ये टू फिफ्टी आ जाएगा, और ये हो जाएगा आपका six twenty five plus hundred कितना हो जाएगा आपका सेवन ट्वेंटी फाइव, और ये निगेटिव टू फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है। अब देखो इसे आगे अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये रूट फोर सेवेंटी फाइव आ जाएगा। अब देखो अगर आप इसका स्क्वायर रूट निकाल दो तो square root twenty one point seven nine आता है, ठीक है, इतना आता है एक किलोमीटर पर आवर। लेकिन आप इसे राउंड ऑफ में जो है 22 भी लिख सकते हो, ठीक है, 22 किलोमीटर पर आवर, क्योंकि एनसीईआरटी ने 22 में ही आंसर दे रखा है, एनसीईआरटी ने भी इसे राउंड ऑफ करके लिखा हुआ है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है। देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन आपका parallelogram law of vector addition के टॉपिक से है, parallelogram law of vector addition. अगर आपको इस टॉपिक को ब्रीफली समझना है तो उसके लिए मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से भी अब आप इस टॉपिक को समझ सकते हो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है, ओके।